आज है 16 अप्रैल, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. सबसे पहले देखते हैं revision question. Who is appointed as mission director of Atal Innovation Mission? तो किसे अपॉइंट किया गया है? जी हाँ, चिंतन वैभव को अपॉइंट किया गया है mission director of Atal Innovation Mission. Atal Innovation Mission actually programme है नीति आयोग का। अगर हम लोग दूसरे ऑप्शन को देखें तो चिंतन वैभव इसका आंसर है। समीर निगम कौन है? ये ऑनर है फ़ोन पे के, फ़ोन पे एक कंपनी है ना, उसके ऑनर है ये। और विद्युत मोहन तो आपको पता ही है, इनको इन्वायरमेंट के लिए ग्लोबल चैंपियनशिप अवार्ड दिया गया है। राधे श्याम खेमका कौन है, थोड़ा सोचिए। जी हाँ, ये काफ़ी न्यूज़ में थे क्योंकि इनके डेथ के बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनके बारे में बहुत कुछ कहा और ट्रिब्यूट दिया। राधे श्याम खेमका जो हैं वो बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने ही गीता प्रेस फाउंड किया था जहाँ पे हिंदू लिटरेचर की किताबें छपती है गोरखपुर में। तो याद रखिएगा राम श्याम खेमका। चलिए देखते हैं current affairs. Question number 1, which is the first country that banned the AstraZeneca COVID-19 vaccine? कौन सी पहली कंट्री है जो कि एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को बैन करने वाली है? तो वो कंट्री है, तो वो कंट्री है जी हाँ, डेनमार्क। डेनमार्क ने डिसाइड किया है कि वो बैन करने वाली है एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन और एस्ट्राजेनेका ही कोविशील्ड वैक्सीन है जो इंडिया में दिया जाता है। तो देखते हैं उसे भी ना बैन कर दिया जाए। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे इसी से रिलेटेड है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है और मुझे लगता है कोई भी उसका आंसर दे सकते हैं, तो ज़रूर क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर दीजिए। देखिए, एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को बैन इसलिए किया गया है क्योंकि उस वैक्सीन से क्या हो रहा है, खून, खून जो है उसके जम रहा है, खून जो है उसका कत्था बन रहा है। तो इसीलिए इस, इस कंपनी को एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को बैन किया जा रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। Poila Baishakh is related to, Poila Baishakh क्या है और किससे रिलेटेड है? तो पोयला वैशाख रिलेटेड है बंगला से। देखिए, ये एक्चुअली एक फेस्टिवल है जो कि बंगाल में मनाया जाता है फॉर न्यू ईयर। नए साल की शुरुआत में बंगला लोग मनाते हैं ये फेस्टिवल, जिसका नाम है, याद रखिएगा नाम, पोयला वैशाख। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। Natanz nuclear plant known for uranium enrichment is in which country? जी हाँ, नतांज न्यूक्लियर प्लांट तो ज़रूर आपने सुना होगा क्योंकि द हिंदू में 3-4 दिन से यही न्यूज़ आ रहा है। देखिए, नतांज न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो किस कंट्री का है? वो यूरेनियम के लिए जाना जाता है और वो है जी हाँ, ईरान का। ईरान, आपको याद है कि अमेरिका ने ईरान पे बार बार सेक्शन लगा रहे हैं ताकि ईरान में जो यूरेनियम इनरिचमेंट सेंटर है उसको क्या किया जाए, उसे बंद किया जाए और ईरान सेल्फ सफिशिएंट ना हो न्यूक्लियर एनर्जी में। इससे रिलेटेड एक वर्ड है joint comprehensive plan of action. Okay, question number four देखते हैं। Which country become the first country to brought legislation for climate change? कौन सी कंट्री पहली कंट्री है जो कि लेजिस्लेशन लाई है क्लाइमेट चेंज के लिए? बहुत ही सीरियस है ये कंट्री क्लाइमेट चेंज को लेकर। जी हाँ, ये कंट्री है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने ये स्टेप लिया है और वो पहली कंट्री है जो कि क्लाइमेट चेंज पे लॉ लाई है, तो याद रखिएगा। Question number five, advance antiquity management is started at. Advance antiquity management कहाँ स्टार्ट किया गया है? देखिए, एडवांस एंटिक्विटीज मैनेजमेंट स्टार्ट किया गया है गोवा में। एंटिक ऑब्जेक्ट तो आपको पता ही होगा, एंटिक का मतलब होता है बहुत पुराना। और जी हाँ, गोवा में क्या हो रहा है कि एक म्यूजियम की तरह मैनेजमेंट बनाया जा रहा है। म्यूजियम के जो भी, जो भी ओल्ड हिस्टोरिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन सबको डिजिटल किया जा रहा है, ठीक है, ताकि क्विक इन्फॉर्मेशन मिल पाए, प्रॉपर स्टोरेज हो और हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस भी बना रहे, ठीक है। तो हिस्ट्री को बचाने के लिए गोवा ने ये स्टेप लिया है। तो याद रखिएगा, एडवांस एंटिक्विटी मैनेजमेंट कहाँ है? गोवा में। ये इंडियन एक्सप्रेस से न्यूज़ लिया गया है और बिल्कुल इंपॉर्टेंट न्यूज़ ही शेयर किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Recently a BRICS seminar was organise on misuse of internet by terrorist is led by. अभी हाल में ब्रिक का एक सेमिनार हुआ, ठीक है, उस सेमिनार का जो टॉपिक था वो था misuse of internet by terrorist. जो टेररिस्ट है वो यूज़ कर रहे हैं इंटरनेट अपने फ़ायदे के लिए। तो आपको बताना है कि इसको लीड कौन किया है। तो इस सेमिनार को लीड किया है, आप जल्दी से गेस कर ले, रॉ। रॉ ने इसे लीड किया है। देखिए रॉ क्या है? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। जी हाँ, रॉ का तो नाम आपने सुना ही होगा। रॉ ने ब्रिक्स सेमिनार में इस बारे में डिस्कशन किया और बताया कि डार्क वेब, क्रिप्टो करेंसी और मिसयूज ऑफ सोशल मीडिया हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। India's first high speed commercial delivery e scooter is launch by. India का पहला हाई स्पीड, ठीक है, ई स्कूटर कौन लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है कबीरा मोबिलिटी के द्वारा। तो याद रखिएगा, कबीरा मोबिलिटी के द्वारा। Question number eight, a committee on environmental social and governance is formed by Infosys is headed by. बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी बनाई गई है इन्वायरमेंटल सोशल एंड गवर्नेंस। इस कमेटी को बनाने वाला ऑर्गेनाइजेशन है इन्फोसिस और आपको बताना है इसको हेड कौन कर रहा है। तो इसको हेड कर रहा है तो इसको हेड कर रहा है किरण मजुमदार सौ। जी हाँ, किरण मजुमदार का नाम तो आपने सुना ही होगा, ये काफ़ी रिनाउंड है और ये जानती, जानी जाती है बायोकॉन कंपनी की हेड के लिए। Question number 9, AIBA boxing championship held at. AIBA boxing championship होने वाला है मेन का भी और वीमेन का भी, वो कहाँ होने वाला है? जी हाँ, ये होने वाला है पोलैंड में। तो याद रखिएगा पोलैंड में बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो रहा है जिसको कहते हैं AIBA. Question number 10, recently India has signed an agreement with which country for Gaganyaan mission? Gaganyaan mission के लिए इंडिया ने अभी हाल में किस कंट्री के साथ एग्रीमेंट साइन किया है? ठीक है, गगनयान मिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन है जिसके अंतर्गत मैन को भेजा जाएगा कहाँ? स्पेस में 2022 तक। अभी हाल में इससे रिलेटेड एग्रीमेंट हुआ है, आपको बताना है किस कंट्री के साथ। तो ये एग्रीमेंट हुआ है रशिया के साथ नहीं हुआ है, ये हुआ है फ्रांस के साथ। तो याद रखिएगा फ्रांस और इंडिया ने ये एग्रीमेंट किया है ताकि गगनयान में और भी टेक्नोलॉजी लाया जा सके। चलिए देखते हैं आज का question of the day. Which COVID nineteen vaccine come first in the Indian market? Indian market में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पहला कौन आया था? जल्दी से इसका आंसर दे दें। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन आया था ना, कौन सा? कोविशील्ड, कोवैक्सीन, स्पुतनिक 5। जल्दी से इसका आंसर दे दें। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। Thank.